Lok Sabha में आज राहुल गांधी ने ओम बिरला को दोबारा सदन का अध्यक्ष चुने जाने पर बधाई देते हुए जोरदार भाषण दिया। उन्होंने कहा, मैं आपको दूसरी बार निर्वाचित होने पर बधाई देना चाहता हूं। मैं पूरे विपक्ष और india bloc की ओर से आपको बधाई देना चाहता हूं। ये सदन भारत के लोगों की आवाज़ का प्रतिनिधित्व करता है और आप उस आवाज़ के अंतिम निर्णय करता हैं। राहुल गांधी ने अपने भाषण की शुरुआत में ओम बिरला को उनकी पुनः नियुक्ति पर बधाई देते हुए उनके कार्यकाल की सराहना की। उन्होंने कहा कि ओम बिरला से निष्पक्षता और धैर्य के साथ सदन का संचालन किया है और उन्हें उम्मीद है कि वह आगे भी इसी तरह काम करेंगे। राहुल गांधी ने कहा कि यह सदन लोकतंत्र का मंदिर है और इसमें सभी आवाज़ों को सुना जाना चाहिए, चाहे वह सत्ता पक्ष की हो या विपक्ष की। उन्होंने आगे कहा कि सरकार के पास राजनीतिक शक्ति है, लेकिन विपक्ष भी भारत के लोगों की आवाज़ का प्रतिनिधित्व करता है और इस बार विपक्ष ने पिछली बार की तुलना में कहीं अधिक भारतीय लोगों की आवाज़ का प्रतिनिधित्व किया है। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया कि विरोधी दल भी सदन की कार्यवाही में सहयोग करने के लिए तत्पर हैं। हम चाहते हैं कि सदन अच्छे से चले। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि सहयोग विश्वास पर आधारित हो। ये बहुत ज़रूरी है कि विपक्ष की आवाज़ को इस सदन में प्रतिनिधित्व दिया जाए, उन्होंने कहा। राहुल गांधी ने अपने भाषण में यह भी स्पष्ट किया, सवाल यह नहीं है कि सदन कितनी सफलतापूर्वक चलता है, बल्कि सवाल यह है कि भारत की कितनी आवाज़ें यहाँ सुनी जाएंगी। अगर आप विपक्ष की आवाज़ को दबाकर सदन चलाएंगे तो यह अलोकतांत्रिक होगा। उन्होंने संविधान की रक्षा के महत्व पर भी बल दिया और कहा कि देश की जनता विपक्ष से संविधान की रक्षा की उम्मीद करती है। हमें विश्वास है कि आप विपक्ष को आवाज़ उठाने की अनुमति देकर संविधान की रक्षा करने का अपना कर्तव्य निभाएंगे। राहुल गांधी ने इस बात पर भी जोर दिया कि लोकतंत्र में हर व्यक्ति की आवाज़ महत्वपूर्ण है और उसे सम्मान मिलना चाहिए। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि विपक्ष का काम केवल आलोचना करना नहीं है, बल्कि रचनात्मक सुझाव देना और सरकार को सही दिशा में ले जाना भी है। हम चाहते हैं कि सदन में स्वस्थ बहस हो, जिसमें सभी मुद्दों पर खुलकर चर्चा हो सके। हम चाहते हैं कि सरकार और विपक्ष मिलकर देश की प्रगति के लिए काम करें। राहुल गांधी ने अंत में कहा कि वह उम्मीद करते हैं कि ओम बिरला अपने नए कार्यकाल में भी उसी निष्पक्षता और पारदर्शिता के साथ काम करेंगे जैसा उन्होंने पहले किया है। उन्होंने कहा, हम सब आपके साथ हैं और हमें उम्मीद है कि आप इस सदन को और अधिक प्रभावी और लोकतांत्रिक बनाएंगे। राहुल गांधी के इस भाषण ने सदन में एक सकारात्मक माहौल पैदा किया और सभी सदस्यों ने उनकी बातों का समर्थन किया। उनके विचारों ने यह स्पष्ट किया कि विपक्ष सदन के कार्य में पूरी तरह से सहयोग करने के लिए तैयार है, बशर्ते कि सभी की आवाज़ों को सुना जाए और उनका सम्मान किया जाए। ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहें सहारा समय का समय डिजिटल।